जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Avtar.study में। मैं आशुतोष आज आपके लिए लेके आया हूं चक्रवृद्धि ब्याज की इस श्रृंखला में एक नया ज़बरदस्त topic. जी हाँ, एक नया ज़बरदस्त topic है और topic का नाम है जब धनराशि यन गुना हो जाए, कितने समय में यन गुना हो रही है। इस तरह के प्रश्न जब आते हैं एग्जाम में छूट जाता है, लेकिन आज के बाद आपका छूटेगा नहीं। तो चलिए बिना देरी करते हुए बढ़ते हैं प्रश्नों की ओर। आपके सामने स्क्रीन पर है आज का पहला प्रश्न। प्रश्न को ध्यान से पढ़ेंगे, फिर समझेंगे कि क्या पूछा है, फिर उसी हिसाब से लगाएंगे। तो चलिए, चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेशित एक धनराशि पाँच वर्षों में दुगना हो जाती है, तदनुसार वह मूल वह मूल की आठ गुना कितने समय में हो पाएगी। बहुत ही लाजवाब प्रश्न है। तो प्रश्न सॉल्व करने का सबसे बढ़िया शानदार तरीका है पाँच वर्षों में आठ गुना, यानी टाइम कितना है और गुना कितना हो रहा है पहले लिख लेंगे। टाइमिंग कितना ले रही है, पाँच वर्ष, और कितने गुना हो जाता है, दो गुना। जी हाँ, पाँच वर्षों में दो गुना। तो वह मूल राशि या मूल या मूल राशि बात एक ही है कि आठ गुना कितने समय में होगी। तो देखिए, अगर मान लेते हैं कि टी समय में वह आठ गुना होगी, तो चलिए ट्रिक बढ़िया शानदार है, बिल्कुल कोई गलती नहीं करना है, बहुत ही ध्यान समझना है। यहाँ पे देखिए दो है, दो के फॉर्म में गुना है, तो यहाँ पे भी दो के घात में बना लीजिए। क्या ये सही है? आठ को हम दो की पावर तीन लिख सकते हैं? जी हाँ, लिख सकते हैं। तो यहाँ जो पावर है ये और ये पहले पाँच वर्ष में दो गुना होती थी, इसका समय आप गुणा कर दीजिए, आपका समय आ जाएगा। पाँच गुणे तीन कर दीजिए, पाँच तिया पंद्रह, यानी पंद्रह वर्ष लगेंगे। इस तरह से हमारा विकल्प ए सही हो जाएगा, यानी कि आठ गुना होने में पंद्रह वर्ष का टाइम लगेगा। जी हाँ, पंद्रह वर्ष का टाइम लगेगा। बहुत ही लाजवाब ट्रिक है, फिर से समझ लेते हैं। अगर पाँच वर्ष में दो गुना हो रहा है तो कितने समय में आठ गुना होगा। तो सबसे पहले आठ को यहाँ पर अगर दो है तो दो के फॉर्म में बना लेते हैं घात रूप में, और जो घात आए उसको और पहले वाले समय को जो जितने समय में दिया गया था दो गुना, उसको गुणा कर दीजिए, आपका उत्तर आ जाएगा। इस तरह से हमारा उत्तर पंद्रह वर्ष आएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। यदि आप कभी नियम भूल जाएं, यदि आप कभी यह ट्रिक भूल जाएं तब क्या करें। तो चलिए उस topic पर भी बता देते हैं। भाई इस topic पर अगर नियम भूल जा रहे हैं, अपना जो छोटा वाला शॉर्ट ट्रिक है ये भूल जा रहे हैं, तो रूल क्या है, इसका रूल क्या है उस पर भी लगा लेते हैं। चलिए, कोई धनराशि किसी निश्चित चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर पर तीन वर्षों में आठ गुनी हो जाती है, तब वही धनराशि उसी चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर कितने वर्षों में सोलह गुनी हो जाएगी। बहुत ही शानदार प्रश्न है। तो देखिए, वार्षिक दर चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर पर तीन वर्षों में आठ गुना। जी हाँ, तीन वर्षों में सर आठ गुना। तो ये मान लेते हैं कि पहले मूलधन क्या है, एक्स है, और ए क्या है, मिश्र धन है, वो कितना हो जाती है, आठ गुना। जब ये मूलधन एक्स है तो हमारा मिश्र धन कितना हो जाएगा, आठ गुना यानी आठ एक्स। सर टाइमिंग कितना ले रहा, एन की वैल्यू कितना हो जाएगी, तीन। जी हाँ, फिर उसके बाद आप वही फार्मूला रख दीजिए अपने चक्रवृद्धि मिश्र धन वाला, ए बराबर P one plus R by hundred power N. यहाँ पर एन का सेंस समय से है, तो ए है आठ एक्स, पी है आपका एक्स और वन प्लस आर बटे हंड्रेड पावर एन यानी तीन हो गया। यहाँ देखिए यक्स से यक्स कट गया और ये घात तीन है, अगर इस तरफ बराबर क्या आएगा तो आठ की पावर एक बटा तीन हो जाएगा, बराबर one plus R by hundred. हमारा एक इक्वेशन बनके तैयार हो गया। जी हाँ, इसका काम पड़ेगा आगे। तो चलिए देखते हैं अगले, अगले स्टेप में क्या करना है इसे। एक स्टेप आपका कंप्लीट हो जाता है यहाँ से। दूसरे स्टेप में पूछा क्या है, सोलह गुना होने में कितना समय लगेगा, तो यानी समय आपको निकालना है। तब देखिए सोलह गुना, अब धन क्या हो रहा है, सोलह गुना, मूलधन कितना था हमारा यक्स, लेकिन अब धन को कह रहा है कि सोलह गुना होना, तो यानी सोलह एक्स हो जाएगा। हो जाएगा सर? जी हाँ, सोलह एक्स हो जाएगा। तो कितने समय में, यानी कि एन का मान पूछ रहा है, तो यानी फार्मूला वही रहेगा, ए बराबर P one plus R by hundred power N. A का मान कितना है, अब की बार सोलह गुना होना है, मूलधन आपका यक्स ही था, one plus R by N, N का मान निकालना है तो यानी ऐसे ही रहने दीजिए। जी हाँ, एन का मान निकालना है तो आपको ऐसे ही रहना देना पड़ेगा। अब देखिए one plus R by hundred, यहाँ पे आपको दिख रहा है one plus R by hundred, इसका मान आप यहाँ से निकाल सकते हैं या जी हाँ, आपने पहले ही क्वेश्चन निकाला था आठ की पावर एक बटा तीन, तो आप यक्स से यक्स काट दीजिए, ये बचेगा सोलह बराबर, और one plus R by hundred जगह आप लिख सकते हैं आठ के पावर वन बाई थ्री, और ये आपका एन बना देते हैं। अब देखिए सर, यहाँ पर सोलह है, इसको भी घात के रूप में बना लीजिए तो दो की पावर चार हो जाएगा। आठ को आप क्या लिख सकते हैं, दो की पावर तीन लिख सकते हैं। जी हाँ, तो ये गुणा हो जाएगा एक बटा तीन, और पूरे का पावर जो आपका यहाँ पे एन है इसका भी तो गुणा हो जाएगा, तो इसका भी गुणा कर दीजिए। देखिए यहाँ घात में तीन से तीन कट गया और दो की पावर चार बराबर दो की पावर एन का गुणा एक में होगा, एन एक कम एन हो जाएगा। अब देखिए बेस समान है दोनों का, तो एन से तुलना कर दीजिए तो एन का पावर क्या हो जाएगा, जो यहाँ पर दो का पावर एन है ये और ये आपका देखिए इक्वल दिख रहा है एन बराबर चार। इस तरह से समझ गए होंगे कि ये आपका जो समय लगेगा वो चार वर्ष लगेगा सोलह गुना होने में। जी हाँ, तो पहले आप इतना बड़ा है घबराना नहीं है, बस समझने की बात है। एक स्टेप ये है और दूसरा स्टेप में आपका उत्तर आ जाता है। थोड़ा सा बड़ा है इसलिए आप ट्रिक पर ध्यान दें, जो आपका शॉर्ट ट्रिक है वो उस पर ध्यान दें और अच्छे समझेंगे, और नियम पे ध्यान दें। अगर आप कभी नियम भूल जाते हैं तो ट्रिक का इस्तेमाल करें, ट्रिक भूल जाते हैं तो नियम का इस्तेमाल करें। कुछ भी दोनों बिल्कुल सही हैं, दोनों से आपका उत्तर आएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न में फिर से हम ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं, और ट्रिक बहुत ही शानदार है, कभी गलती होगी ही नहीं सर, ध्यान से समझ लेंगे तो आप। यदि वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर रखी कोई राशि पाँच वर्षों में दुगना हो जाती है तो वही राशि आठ गुना होने में कितना समय लेगी? बहुत ही शानदार प्रश्न है। तो देखिए वर्ष और यहाँ पे गुना लिख लेते हैं ताकि हम भूले ना। तो पाँच वर्षों में दोगुना, तो यानी पाँच वर्षों में दो गुना, वही राशि आठ वर्ष गुना होने में, सर गुना कितना हो रहा है आठ, लेकिन कितना समय लेगा, तो मान लेते हैं कि टी टाइम लगेगा आपका पाँच वर्षों में दो गुना। देखिए यहाँ पे गुना दो के फॉर्म में है तो इसको भी आप दो के फॉर्म में बना लीजिए, यानी दो की पावर तीन बन जाएगी। जी हाँ, दो की पावर तीन बन जाएगी, बन जाएगी सर, जी हाँ, दो की पावर आपका तीन बन जाएगी। अब देखिए हमने बताया था कि जो इस पर घात आए और जो पहले वाले, पहला वाला समय था जिसमें दो गुना हो जा रहा था, इसी से गुणा कर दीजिए तो आपको पता चल जाएगा तीन गुणे पाँच यानी कितना आ जाएगा पंद्रह वर्ष। कितना आ जाएगा सर, पंद्रह वर्ष। जी हाँ, तो इस तरह से हमारा विकल्प सी सही हो जाएगा। जी हाँ, तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उम्मीद है कि पहला, दूसरा, तीसरा प्रश्न, सारे प्रश्न अच्छे समझ आए आ गए हैं आपके। और अगले बढ़ते हैं भाई सवाल की ओर। ये आपके सामने चौथा प्रश्न है, एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा करने पर चार वर्षों में अपनी दुगनी हो जाती है, यानी स्वयं का दुगना हो जाता है, तदनुसार वह कितने वर्षों में अपने का चार गुना हो जाएगा। देखिए चार वर्षों में दुगना, चार वर्षों में दो गुना, ठीक है। उसके बाद तदनुसार वह कितने वर्षों में, मान लेते हैं कि टी वर्षों में अपने का चार गुना हो जाएगी। जी हाँ, अब देखिए ये चार है, ये दो है, तो हमने बताया था कि पहले वाला जो आपका गुना रहे उसी फॉर्म में इसका घात रूप बना लेते हैं। तो चार को हम क्या लिख सकते हैं, दो की पावर दो। यहाँ देखिए दो दो मैच कर गया, जी हाँ। अब इसकी घात और पहले वाले का टाइमिंग गुणा कर दीजिए, तो टी बराबर दो गुणे चार कितना आ जाएगा, आठ। हमारा है उत्तर आठ वर्ष आएगा, यानी कि चार गुना होने में आठ वर्ष का समय लगेगा।
उम्मीद है कि आप सभी परीक्षार्थियों को बहुत ही अच्छे समझ में आ रहा है। हमारे वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप उसे लाइक करें, दोस्त यारों में इसे शेयर करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए आज बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आज का यह अंतिम और पांचवा प्रश्न है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक रोज़ाना एक नया topic के साथ आपके साथ आते हैं, आपके साथ जुड़ते हैं यूट्यूब के माध्यम से, जिसमें एक दिन में एक topic अपने कीमती समय से निकालिए, 15 से 20 मिनट का देखिए वीडियो और एक नया शानदार topic रोज़ाना सीखिए। तो चलिए प्रश्न को पढ़ते हैं, फिर इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन वर्षों में तीन गुनी हो जाती है, तदनुसार वही अपनी मूल राशि की नौ गुनी कितने वर्षों में हो जाएगी? जी हाँ, तीन वर्षों में तीन गुना, तो नौ गुना होने में कितना समय लेगी? अब देखिए यहाँ पे तीन है तो इसको भी तीन के फॉर्म में बना लीजिए, तो तीन की पावर कितना हो जाएगी? दो हो जाएगी। जी हाँ, इस ये भी तीन की पावर दो हो जाएगी। तो हमने बताया कि जब ये यहाँ पर भी तीन का घात, यहाँ भी, यहाँ पे भी तीन बेस आपका सेम होना चाहिए तभी ये सही होगा। तो यहाँ पर भी बेस, यहाँ पे तीन आ गया, तो जो इसकी घात बनती है इसका पहले वाले के साथ समय से गुणा कर दीजिए। जब पहले बार में आपकी पहली लाइन में जो बात दी रहे तीन वर्षों में तीन गुना, तो ये वाले टाइमिंग में आप गुणा कर दीजिए। तो यहाँ घात दो और यहाँ पर समय से गुणा कर दीजिए तीन, दो तिया छः, यानी कि आपका छः वर्षों लगेगा नौ गुना होने में। तो यह प्रश्न भी अच्छे समझ में आ गया है। और कल मिलते हैं एक नए शानदार topic के साथ। आज वीडियो यहीं पर ओवर करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।